लोकसभा चुनाव अभी खत्म हुए हैं, विधानसभा में आप लोग हैट्रिक की बात कर रहे हैं, लेकिन आपके हलके की बात करें, कांग्रेस ने लोहारू से बढ़त हासिल की, कैसे आप देख रहे हैं और कैसे आपकी पार्टी से देख रहे हैं?
ये सही ये सही है। इस बार जो है हमारा जो बिल्कुल ग्रामीण क्षेत्र है, राजस्थान से लगता हुआ है, और राजस्थान के अंदर भी जो लोकसभा के चुनाव थे, विधानसभा के चुनाव थे, उससे पहले उसमें कांग्रेस को बढ़त मिली थी, उसका प्रभाव भी हमारे क्षेत्र पर था। दूसरा ये है कि संविधान के नाम पर जो एक बड़ी कास्ट को गुमराह करने की कोशिश की, वो गुमराह हुई। और मेरे क्षेत्र के अंदर भी काम बहुत हुए हैं। हर आदमी से पूछेंगे तो मानेगा कि भाई हमने पानी दी, बीमा दिया, मुआवजा दिया, लेकिन किसान की राजनीति करने वाले बहुत सारे संगठन वो मेरे से भी नाराज थे, सरकार से भी नाराज थे। तो उन सारे फैक्टरों को मिला करके, और तीसरा सबसे बड़ा फैक्टर यह था कि हमारे जो सांसद थे वो तीसरी बार आए थे चुनाव के अंदर, उनका व्यक्तिगत भी कुछ लोगों को शिकायत थी, इसलिए आठ हजार कुछ वोट से हम पीछे रहे हैं।
हाँ।
मैं समझता हूं कि वो जो है इस बार हम पीछे नहीं रहेंगे। और
आप बड़ी साफ गोई से ही मान रहे हैं और ये बहुत अच्छी बात भी है कि आपसे भी कुछ नाराजगी थी और उम्मीदवार से भी, चूंकि तीसरी बार आए उनसे भी शिकायतें थी लोगों की, बीजेपी के खिलाफ भी एंटी इनकम्बेंसी तो रही होगी।
नहीं, राजनीति के अंदर राजनीति के अंदर लोगों की अपेक्षाएं ज़्यादा होती हैं। कोई नौकरी का मुद्दा है, कोई आपस के झगड़े का मुद्दा है, कुछ ना कुछ होती रहती है। लेकिन उस सब के बावजूद भी आप एक चीज़ का देखिए कि इस बार लोकसभा में पहला तो हमारा कारण ये रहा है कि वोटों का डिवीजन बिल्कुल नहीं हुआ, सारा वोट वन टू वन था।
दो ही पार्टियों में।
और अभी भी जो हमें वोट मिला है, जो मेरा विधानसभा का चुनाव था उससे ज़्यादा मिला है। ये दूसरी बात है कि वो जो जेजेपी का वोट था, सब सताईस हज़ार अट्ठाईस हज़ार वोट था, वो आमतौर पर जो डाइवर्ट होकर के वो हमारी सरकार को हराने के लिए लग गया, उसने कांग्रेस का वोट डाला है। विधानसभा चुनाव के अंदर वो वोट जो है इस तरह से नहीं जाएगा। मुझे पूरा भरोसा है कि इस बार जो हमें लोकसभा के अंदर 44-45 परसेंट वोट मिला है, मेरा जब चुनाव होगा तो मैं 50 प्लस परसेंट गारंटी से आपके इस शो में कह के जा रहा हूं, और चुनाव के बाद आप रिजल्ट देख लेना, पचास परसेंट से ज्यादा वोट।
लोहारू के लोगों से हमने बात की है मंत्री।